शिरोही का एक ऐसा तीर्थ जहां चमतकार ही चमतकार हैं। शिरी वीजान माताजी का मंदिर। प्रकर्ती की खुबसूर्ती के बीच सनपूर ग्राम पंचायत के करजाल गाओं की पहाडी पर सिरी वीजान माताजी का मंदिर है। स्री विंद्या वासनी माता जी का साक्षात परचा है यहां एक गंगा बेरी है चट्टान के उपर पानी का कुंड है जिसका पानी कभी समाप्त नहीं होता अनगीनत पक्षियों की भरमार है यहां एक प्राचिन गुफा भी है मैं इस वीडियो में बताऊँगा आपको यहां बड़ी बड़ी चट्टाने हैं और बहुत खुबसूरत तीर्थ है यहां संत सिरो मनी हम दर्शन करें मा के हम स्री विंद्य वासनी मा के दर्शन करें जो यहां साक्षात विराजमान है यहां सिरी सिरी एक अजाराट सिरी राज भारती जी माहराज ने तपश्या की थी आज यहां सिरी हरियों भारती जी माहराज विराज ने हैं हम मा के दर्शन करें मंत्र मुग्ध होकर मा के दर्शन करें पहले यहां एक छोटा सा मंदिर था लेकिन वर्त मानने यहां मंदिर के साथ यहां धरम साला है यहां रुकने की वोजन की आधि की व्यवस्ता है यहां संत विराज्टे ले हैं यहां सुना है आजकल रीच भी आने लगे हैं आप दरसन करें मा के साक्षात विराजमान है मा इनके चमतकार की बहुत चरचे हैं यहां मेला लगता है ओ शक्ति रुपेन स्थिता नमसतस से नमसतस से नमसतस से शक्ति के बिना शिव की कलपना नहीं की जा सकती की माता जी वो है कहते हैं हजारों साल पहले इस पहाड़ी पर कोई संत आये थे राखोडिया महराज के नाम से एक संत आये थे प्यास लगी उनको पानी किसी परशु पालक से मांगा होगा पानी नहीं पलाया प्यास से बेहाल हो गए तब माकता जी साक्षाद प्रगट हुई पूछा क्या चाहिए आपको उन्होंने का माता मुझे प्यास लगी है उन्होंने अपना तिरशूर चटान के उपर मारा और चटान में एक अक्षे गंगा गंगावेरी निकल पड़ी आप देखेंगे उस गंगावेरी को तो सच में चमतकार का दूसरा नाम है ये सिरी वीजान माता का महातिर थी राखोडिया महराज जी ने कहा कि माता जी मुझे भजन करना है इस पहाड़ी पर उन्होंने करना ही पास में एक पहाड़ी है वहाँ पर आप जाईए भजन की दिये और भजन में लीन हो गए मा की सरना गती हो गए ये सिरी वीजान माता जी का मंदिर है ये ये आप देखें सिरी राखोडिया महाराज के नाम से एक शनत आय थे जिनके बारे में इन्ही को जब प्यास लगी माता जी ने एक इस्था अक्षय जल की व्यवस्ता कर दी गंगा बेरी की व्यवस्ता कर दी मा को कोई सच्छी भाव से पुकारता है तो मा प्रगट हो जाती है परमात्मा प्रगट हो जाते हैं ये तीर्थों की भूमी है ये अर्बुद प्रदेश है ये आवु राज है यहां अनगिनत तीर्थे हैं जहां अनेक अनेक रूपों में परमात्मा के हमको दर्शन होते हैं मैं राजेंद्र नरू का जीव शेश शीवतक यात्रा देव नगरी के देव दर्शन हे कनंत की यात्रा के तहट मैं इस थीर्थ पर पहुँचा चारों तरफ हरियाली कोई तिनका भी नहीं काड़ता चारों तरफ माइनिंग की भरमार है लेकिन मा का प्रताब है मा के चमतकार है और इस संसार में चमतकार को ही नमसकार होता है सहाब इस पूरी पहाड़ी के उपर पानी की ववस्ता है जंगली जानवरों की भरमार है यहां मोरादी भरमार है उनके लिए दाना पानी की व्यवस्ता संत शिरो मनी सिरी सिरी एक अजराड सिरी राजभारती जी महाराद इस्थाई व्यवस्ता करते हैं यहां जो भी कोई आता है प्रशन होकर जाता है उसके आदी देविक आदी भौतिक और आध्यात्मिक संतार पमिट जाते हैं बस हम भाव से वहाँ पहुँचें हम भाव से दर्शन करें ये सिरी विजान माता जी का मंदिर है सिरी विजान माता जी के इस मंदिर की बस हम यहाँ पहुँचें एक बार आप सच मानिये आपको एहसास होगा इस आध्यात्मिकूर्जा का आपको एहसास होगा परमात्मा की करपा का आपको एहसास होगा कि आप कौन है आपका मक्सद क्या है आप इश्वर के अंस है और आपका मक्सद इश्वर प्राप्ति है यहां इनका एक आश्रम नुमा भवन है यहां विराश्ते हैं संत यह सिरी हरियोंभारती जी महराज है बड़े सरल हिर्दई हैं शांत प्रवट करती के हैं आने वाले संतों की अथितियों का स्वागत करते हैं और यह देखिए आप गंगा बेरी यह चटान के उपर है सज्जनों यह संत सिरी गंगा भारती जी महराज ने बाल्टी में इस गंगा जल को निकाला और जब इसका पान किया तो कोई शब्द नहीं है अम्रत तुल्ल जल इसी पानी को पीते हैं हर हर गंगे हर हर गंगे बहुत हिफाज़ से और महराज जी बता रहे थे कि कोरोना काल में तो इस जल ने एक औश्थी का काम भी किया हर हर गंगे बड़ा अद्फुत पानी मैं कई खंटी वहां रुका और इस पूरे छेत्र को देखा उस गुफा को भी देखा अब हम एक उस प्राचिन गुफा को देख रहे हैं जहां साधु ने यह देखिए यह गुफा है और इस गुफा में हम प्रवेश कर रहे हैं ये बाजु में ये कुछ भोजनादी बनाने के साधन है जरूर किसी साधु ने यहां तब किया होगा आज भी अलोब साधु यहां विराजते होंगे ये धुणा है इस गुफा में और सिरी हरियों भारती जी महाराज ने बड़े आत्मियता से दर्शन करवाए शोयम कोई चपल जूते नहीं पैंते लेकिन मुझे कहा कि कंकर है पत्तर है काटे हैं इस स्थान पर आप नंगे पैरनी चले हैं इस पूरी पहाड़ी पर घूम घूम कर देखा तो सच मानिय आनन्द आ गया करते हैं साधना करते हैं ये गुफा है महराजा भरति हुश्च का कतन है की प्रकरती ने हम को इतना कुछ़ दे रखा हैं पिने के लिए जैवनों का पाली है शिला है आशन के रुप में ओडने के लिए अकास का तो फिर हम क्यों व्यर्थ सिंता करें हम शिव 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 श कनंत की यात्रा देव नगरी के देव दर्शन सिरोही टेंपल सिरोही से इस यात्रा का शुभारम हुआ लेकिन ये तो जीव से शीवता की यात्रा है ये देखिए कितनी खुब सूती से और ये बड़ी बड़ी चटाने चारों तरफ माइनिंग है चारों तरफ समझ ये कि धर गलती सोना उगलती है और जै महादेव जै स्री विशान माताजी की जै बिंद्यावास।